दिन सचमुच में सारे के सारे संघ की शरण में होंगे। ये ऐतिहासिक पल होगा जब तेरह सौ चौदह सौ आदमी एक साथ संघ की शरण में जाएँगे और संघं शरणम गच्छामि बोलेंगे। अगर ऐसा नजारा रिकॉर्ड होगा और ऐसा नजारा का वीडियो बनेगा और ऐसा
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
करीब पौने आठ सौ के करीब होगी है। और पौने आठ सौ का मतलब है कि पौने आठ सौ लोगों ने इस पूरे के पूरे कार्यक्रम में आने के लिए अपनी सहमति दे दी है। और सहमति बहुत लोगों ने दी है, पर ये जो पौने आठ सौ आदमी हैं, इन लोगों ने सहमति के साथ साथ अपना खर्चा भी भेज दिया है। भारत में बहुत कम ऐसे लोग हैं जो आने के लिए सहमति दें और सहमति के साथ अपना खर्चा भी दें और अपने खर्चे से आए और अपनी ज़िम्मेदारी से आए। ये बहुत पहले होता था और हमारे ही लोग इसको किया करते थे। ये सिस्टम बहुत पुराना है। उस समय मिलने मिलाने के जो दो सिस्टम थे, एक सिस्टम तो था जिसको सन्निपात बाहुल बोलते थे, जो मैं आपको बार बार बताता हूँ, जिससे सन्नीचर्या सन्निवार पड़ा है। यानी कि हम जब मिलते थे, आपस में बैठते थे और सभा लगती थी, पूरा हाउस लगता था, वहाँ प्रस्ताव आते थे, एक दूसरे की बात होती थी, समस्याएँ आती थी, लोग अपना खाना लेके आते थे, वहाँ पे प्राधिकरण होता था, यानी कि वहाँ दंड वगैरह दिए जाते थे या या सुझा, या सुलह सफ़ाई होती थी, निर्णय होते थे, पूरी सभा बैठती थी। एक तरह से आप कह सकते हैं कि वो सन्निपात बाहुल एक तरह से हमारा प्राधिकरण यानी कोर्ट भी हुआ करती थी। और उसको समस्या के अगेंस्ट में या रेगुलर मीटिंग के रूप में बुलाया जाता था, जैसे आजकल दफ्तर खुलते हैं, कोर्ट खुलती है। पर एक दूसरा सिस्टम भी था। वो दूसरा सिस्टम ये था कि जब कभी कोई परिवार या कोई व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों का समूह या एक गाँव या एक कुनबा या एक कबीला किसी अपने खास ओकेजन, खास कार्यक्रम की वजह से या कोई लोगों को बुलाने के लिए लोगों को बुलाता था, यानी वो जो पहली जो क्रिया है वो सन्निपात बाहुल की है, वो सामाजिक है, वो संघ की चर्या है। और दूसरी वाली जो चर्या है वो संघ की चर्या नहीं है, वो पर्सनल है, कबीले की है, किसी कुनबे की है, किसी गाँव की है, किसी व्यक्ति की है, किसी समूह की है, किसी परिवार की है। उसको बोला करते थे यज। यज माने होता था जुड़ना, यानी जुड़ने को यज बोला करते थे। बाद में इस यज शब्द को यज्ञ कर दिया गया। इसमें यजमान होते थे जो आते थे जुड़ने के लिए। इसमें आहुति हुआ करती थी। हुती जो बोलते हैं, हुती बोलते थे कुछ देने को, यानी सेक्रीफाइस करने को, कुछ देने को। कहते हैं होम या हुती या आहुति, तीनों शब्द एक ही हैं। तो जो लोग परिवार के आते थे, वो परिवार के कुछ ना कुछ अपने साथ में लेके आते थे। क्या लेके आते थे? खाने का सामान या पीने का सामान या कोई कपड़ा या कोई लोगों की आवश्यकता। यानी कि सब लोग जब आते थे, मिलते थे, तो भी कुछ ना कुछ लेके आते थे, उसको बोलते थे यज की आहुति, यज का होम या यज का हुती। ये हमारे शब्द हैं। इन्हीं शब्दों से, क्योंकि यज माने जोड़ना होता है, और जोड़ना जो होता है वो संघ के लिए नहीं, संघ के द्वारा नहीं, पर लोगों के समूह के द्वारा अपने किसी परिवार रिश्तेदार के कारण। तो उसमें जो आहुति होती थी, जो हुती होती थी, वो कुछ ना कुछ सामान आता था जिससे कि आपस में जुड़ने जोड़ने का वजन एक दूसरे के ऊपर ना पड़े और काम चलता रहे। बाद में इसको यज्ञ कह दिया गया। इसके यज आसन हुआ करते थे जहां लोग बैठते थे। यज वेदिका होती थी, यानी कि एक जगह होती थी और लोग सामूहिक रूप से बैठा करते थे। इसी से बाद में शब्द बना योजन। योजन माने दो जगह को जोड़ने वाला, यानी कितने योजन का है जो दो जगह, दो जगह को जोड़ा जाता है। और बहुत सारे जो शब्द हैं, यजन है, यजुति है, यजति है, बहुत सारे शब्द यज से बने हुए हैं। तो दौड़ने के जो दो तरीके होते थे, यहाँ जो कल कहा आप लोगों को कि जब आप आओ और लोगों से मिलो तो कुछ खाने की चीज को डालना ना। तो डॉक्टर अमित का फोन आया तो उन्होंने कहा कि टॉफी आपने गलत बता दी, टॉफी तो हमारे लिए जहर है। तो मैंने कहा मुझे जानकारी नहीं थी, मैंने सोचा थोड़ी चीनी की होती है, आप इसको बता दो, बल्कि आप हर हफ्ते खाने के बारे में, आहार के बारे में, क्योंकि हमें तो बताने वाले यहाँ है नहीं, हमारे डॉक्टर अगर हमें बताएंगे तो हमें पता चलेगा क्या खाना है क्या नहीं खाना है। आप सब लोग मिलके एक परफेक्ट बुलेटिन जो बुलेटिन है वो बनाएं, हर हफ्ते बताएं, बल्कि रोज बताएं, स्वास्थ्य संबंधी बताएं, स्किन संबंधी बताएं, जनरल मैसेज बताएं। दस पंद्रह मिनट का रोज अगर डॉक्टर बताएंगे तो कुछ ना कुछ लोगों को फायदा होगा। ये बात उन्होंने मानी और बाकी डॉक्टर से बात हुई, वो इसको करेंगे। आपको कोई ना कोई जानकारी रोज मिलती रहेगी, क्या खाना है, दांत में क्या दिक्कत है, कैसे बचना है, आंखों के लिए क्या एक्सरसाइज है, बालों के लिए क्या है। तो चलिए, इतने सारे डॉक्टर हैं, इनका फायदा होना चाहिए। ओपीडी का फायदा अलग है, पर ये जो टिप्स मिलती हैं इनका फायदा अलग है। तो आज बताया, तो आप डॉक्टर साहब की सलाह माने, क्योंकि डॉक्टर साहब हमारे अपने हैं, समण हैं, हमारे फायदे के लिए सारी बात कर रहे हैं। तो जिन्होंने टॉफी खरीद ली है, क्योंकि पता चला कि अभी सुरेश चंद जी ने चार डब्बे टॉफी खरीदनी है आपके लिए, चार सौ आदमियों के लिए, और उन्होंने खरीद ली है, तो ठीक है, कोई बात नहीं, इसको देखें। बाकी और जो लोग हैं वो खाने का कुछ ना कुछ सामान बना लाएं। जैसे ए के सिंह की जो वाइफ हैं, जब वो वहाँ अमरोहा के अंदर और मुरादाबाद के अंदर जो संगति लगी थी, उसमें वो अपने घर से बना के बहुत बढ़िया मिठाई लेके आए। उनकी मिठाई बहुत पसंद आई। इसलिए जो जैसा बना सकता है घर का बना हुआ वो लेके चला आए, लेके आए आए ना आए कोई बात नहीं, क्योंकि वहाँ आप जो समण संगति है, समण संगति का एक नियम और भी है कि आप वहाँ महिला महिलाओं से आपस में गले, वो तो हमेशा मिलती हैं, उनसे गले मिलके मिलेंगी, और नर जितने भी हैं वो आपस में एक दूसरे को गले मिलके मिलेंगे। अगर किसी को कोई खांसी खुर्रा हो या किसी को लगे कि बुखार वगैरह कोरोना वोरोना है तो थोड़ा दूर रहे, बाकी लोग मिलें और खूब गले मिलें, एक दूसरे को मिठाई खिलाएं, क्योंकि ये जो संगति है, ये जो हम मिल रहे हैं, यही हमारा फेस्टिवल है। और ये इतना बड़ा फेस्टिवल है कि इस फेस्टिवल में जो चमक और जो खुशी होती है वो जबरदस्त होती है। इसलिए कोई व्यक्ति अपने हाथ से अगर वी का कोई स्लोगन बना के लाए अच्छा है, लोगों को दिखाए, कोई वी की टी शर्ट पहन के आए अच्छा है, कोई वी की कैप पहन के आए अच्छा है, कोई वी का कुछ करे वो अच्छा है, लोगों में कुछ बांटना चाहे बांटे, कुछ देना चाहे दे, वो उसकी छूट है, वो उसकी खुशी है, क्योंकि ये फेस्टिवल खुशी का है, वो उसमें कर सकता है, उसे करना चाहिए। समय बहुत होगा, एक दूसरे से मिलें, एक दूसरे के फोन नंबर लें, विजिटिंग कार्ड लेके आए, विजिटिंग कार्ड रखें। यही काम तो करना है हमें, युंजन का काम करना है। युंजन का मतलब है जोड़ने का काम करना है। ये जो युंजन का काम करना है, जोड़ने का काम करना है, यही हमारा सबसे मेन काम है और यही हमारा सबसे अच्छा प्रमुख काम है जो हमें करना है। इसलिए ये किसी भी हालत में जो युंजन का काम है वो बंद नहीं होना चाहिए, और अगर वो बंद होता है तो फिर मामला थोड़ा सा खराब हो जाता है। तो संगति में आज जब पता चला कि पौने आठ सौ लोगों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया है, तो जगह वहां जो हमने बुक कराई थी वो जगह थोड़ी छोटी पड़ती है, तो उसके साथ एक बड़ा हॉल भी है। अब हमने पूरा हॉल ले लिया है, अब उसमें आराम से डेढ़ से लेके दो हजार लोग, यानी डेढ़ से लेके दो हजार व्यक्तियों की संगति बहुत आराम से हो सकती है। और अब कहीं कोई चिंता नहीं है, क्योंकि डेढ़ हजार से लेके दो हजार तक लोग अगर आते हैं तो कोई समस्या नहीं, क्योंकि अगर पौने आठ सौ आज हो गए हैं तो जाहिर सी बात है कि अगले चार पांच दिन के अंदर वो हजार प्लस हो जाएंगे, जो खाली ऐसे होंगे जो लोग कंफर्मेशन देंगे और अपना खर्चा भी देंगे। पर जो बाकी लोग हैं वो ऐसा नहीं करेंगे, और अगर बाकी लोग ऐसा नहीं करेंगे तो फिर थोड़ी सी गड़बड़ होगी, और अगर गड़बड़ होगी तो दिक्कत हो जाएगी। तो इस गड़बड़ के लिए क्या किया गया? इस गड़बड़ के लिए वहां एडवांस में जो खाना है उसको तय किया गया। तो आज जो खाना तय किया गया वो हजार लोगों का खाना डब्बे बंद, यानी जिसमें स्नैक्स हैं और स्नैक्स बढ़ा दिए। पहले तो एक सौ दस रुपये प्लस टैक्स का स्नैक्स था, अब एक सौ साठ रुपये के स्नैक्स हैं। छह आइटम है चाय के साथ में, पांच आइटम खाने की, दो मीठी है और तीन नमकीन है, और वो इतनी है कि एक आदमी खाएगा तो उसका पेट आराम से भर जाएगा, बची भी रहे।
वो डब्बा हमें एक सौ साठ रुपए में मिल रहा है। ऐसे एक हज़ार डब्बे आज बुक करा दिए गए एक हज़ार आदमी के लिए, क्योंकि पौने आठ सौ तो हो चुके हैं, अभी सवा दो सौ लोगों को और चार पाँच दिन में हो जाएँगे तो हज़ार आदमी का पूरा हो गया। पर अगर हज़ार से ज़्यादा आते हैं तो वहाँ एक कंडीशन है कि आपको एक दिन पहले बताना पड़ेगा। एक दिन पहले आप बताएँगे तो तो डब्बे तैयार हो जाएँगे, और एक दिन पहले नहीं बताएँगे तो डब्बे तैयार नहीं होंगे। तो अभी सवा दो सौ डब्बे एक्स्ट्रा हमने तैयार करवाए हैं। कहीं अगर ये पूरे सबकी सहमति आ गई और सबका खर्चा जमा हो गया तो ये बराबर हो जाएँगे, फिर थोड़े डब्बे और एडवांस में लेंगे। पर जो लोग आ रहे हैं अगर वो कंफर्मेशन कर लेते हैं, जैसे अभी एक जो बताया गाजियाबाद का सीन कि भाई वो आना चाहते हैं मगर वो वहीं खर्चा देंगे, तो उनका खर्चा वो लेके रख लें या कंफर्मेशन पक्की करें या बता दें कि भाई इतने इतने लोग आ रहे हैं। तो जिन लोगों ने खर्चा जमा नहीं कराया या जो ऑनलाइन नहीं करा सकते, पर वो अपने साथी को बता दें कि हम पहुँचेंगे जरूर, हमारा नाम लिस्ट में दर्ज करा दें। लिस्ट में दर्ज कराने का फायदा ये होगा <clears throat> कि वहां जितने स्नैक्स के डब्बे हैं वो वहां पहले ऑर्डर किए जाएंगे। अगर कहीं दिल्ली या आसपास से ज्यादा लोग आ गए और मैनेज नहीं हो पाया तो फिर डब्बे आपको शेयर करने पड़ेंगे। हालांकि डब्बों में खाना ज्यादा है, एक समोसा है, एक उसमें पेटीज है, एक पेस्ट्री है, एक गुलाब जामुन है और एक उसके अंदर ब्रेड पकौड़ा है, एक चाय है। ये जो छह आइटम है ये बहुत भारी आइटम है जो मिलेंगी एक व्यक्ति के लिए मोर देन सफिशियंट है। और अगर कहीं डब्बे कम पड़े तो आपको शेयर करना पड़ेगा, पर डब्बे कम ना पड़े इसके लिए आप तैयारी करें और इसमें सहयोग करें कि भाई हम पहले ही इसका करा दें, क्योंकि दस पचास सौ डब्बे तो एक्स्ट्रा लिए जा सकते हैं, पर तीन सौ डब्बे एक्स्ट्रा लेने का मतलब है पैंतालीस हजार रुपये। तो पैंतालीस हजार रुपये संघ का बर्बाद जाएगा अगर तीन सौ डब्बे एक्स्ट्रा ले लिए और लोग नहीं आए। और उस समय भी बड़ी स्थिति खराब हो जाएगी कि अगर हमने डब्बे बुक नहीं कराए और तीन सौ आदमी ज्यादा आ गए, क्योंकि जगह तो अब दो हजार आदमी तक के लिए हो गई है, जगह की तो दिक्कत नहीं है। पहली वाली जगह जो थी वो कम थी, उसको बढ़वा लिया है, हालांकि उसका किराया एक लाख सत्रह हजार रुपये उन्होंने आज ज्यादा लिया है, वो दे दिया है, वो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पैसा इकट्ठा हो रहा है तो जा भी रहा है, पर खाने में दिक्कत हो जाएगी। इसलिए जितने भी संगी हैं, जितने भी बात कर रहे हैं, लोग कर रहे हैं, वो अपनी लिस्ट को जितना जल्दी हो सके उतना भेज दें, और जितने ज्यादा से ज्यादा लोग इस ओकेजन पे आ सकें, जितने ज्यादा, खास तौर से वो लोग जो बुद्ध विहारों में बुद्ध पूर्णिमा मना रहे हैं, उनको जरूर आना चाहिए। इस बार उनको बुद्ध पूर्णिमा यहाँ मनानी चाहिए, क्योंकि बुद्ध पूर्णिमा सोलह तारीख की है, तो सोलह तारीख को तो वो पहुंच ही जाएंगे अपने बुद्ध विहार में, पर पंद्रह तारीख को जो यहाँ हो रहा है वो काम पूरे भारत में चार सौ पांच सौ साल बाद हो रहा है। चार सौ पांच सौ साल बाद बहुत आलीशान तरीके से पहली बार समण संघ उस संघ के जिन्होंने संघ को नियम बनाए, जिन्होंने संघ को चलाया, उनके बाद, बहुत अशोक के बाद और लगभग 405 साल पहले तक, अब 405 साल बाद दोबारा से बैठेगा, इतना बड़ी संख्या में बैठेगा। समण संघ वहाँ बैठेगा और अगले दिन बुद्ध पूर्णिमा है। तो संघ किसका है? संघ भारत के उस जनक का है जिसकी आप बुद्ध पूर्णिमा मनाते हैं। तो जिसके संघ में आप आना चाहते हैं, जिसके संघ को आप अच्छी तरह से देखना चाहते हैं, जिसके संघ की बात करना चाहते हैं, वो संघ तो दिल्ली में इकट्ठा हो रहा है और सारे लगभग सफेद कपड़े पहन के आएँगे। तो वो जो क्षमा होगा, वो जो देखने वाला होगा, क्योंकि बुद्ध पूर्णिमा बुद्ध विहार में नहीं होती है, बुद्ध पूर्णिमा बुद्ध की स्टैचू में नहीं होती है। बुद्ध ने कभी नहीं कहा कि हाथ जोड़ के आप अगर उनके आगे बैठोगे और त्रिशरण पंचशील गाओगे तो बुद्ध पूर्णिमा होती है। बुद्ध पूर्णिमा जब होती है, जब आप bodhi को प्राप्त करें, जब आप धम्म को प्राप्त करें और जब आप संघ को प्राप्त करें। तो bodhi तो आप प्राप्त करोगे जब आप vipassana करोगे, साधना करोगे, और धम्म को प्राप्त करोगे जब आप उसका अभ्यास करोगे, उस पर चलोगे जो आपने bodhi प्राप्त की है। पर संघ को प्राप्त करने के लिए तो संघ में जाना पड़ेगा ना, संघ घर तो आएगा नहीं चल के, तो संघ में जाना पड़ेगा। तो बुद्ध पूर्णिमा मनाने के लिए अगर संघ साथ नहीं है तो bodhi तो इंडिविजुअल प्राप्त कर लोगे और धम्म पे चलते रहोगे, पर बुद्ध विहार में संघ नहीं जाता। संघ तो आपको वहाँ मिलेगा जहाँ आपका संघ सारा बैठा हुआ होगा। वो नजारा बहुत काबिल तारीफ होगा जब आपका संघ 405 साल बाद पहला बैठेगा अपनी आँखों से देखने के लिए। और पौने आठ सौ की तो गारंटी हो गई है, पौने आठ सौ तो कमाल की संख्या है। और कमाल की संख्या इसलिए है क्योंकि अपना अपना खर्चा दे के आ रहे हैं। रोटी खाने आते, चंदे के लिए आते, या चुनाव के लिए आते, या किसी प्रधानी के लिए आते, या किसी नेता की चमचागिरी करने आते, या किसी मंत्री के पीछे आते, या किसी बड़े आदमी के कहने पे आते, या किसी बड़े आदमी या किसी बड़ी पोस्ट वाले व्यक्ति से इस लालच में आते कि हमारा बड़ा अफसर है, हमारा काम करेगा, इसके साथ जाना चाहिए, मिलना चाहिए, या कहीं इसलिए आते हो कि भाई यहाँ कोई आदमी प्रमुख है तो वो हमारा काम करेगा। ये सब लालच तो संघ में है नहीं। संघ तो साधारण लोगों का है, हर व्यक्ति साधारण होता है, संघ सबसे बड़ा होता है। तो जब संघ में आएँगे, सारे आएँगे और संघ को देखेंगे, उस समय बुद्ध की वो जो तीसरी बात है और जो अंतिम बात है, वो बात हम वहाँ पर अपनी आँखों से देखेंगे, उसमें जुड़ेंगे, उसको महसूस करेंगे, तो बुद्ध पूर्णिमा होगी। और फिर आप अपने बिहार में भी जाके मना सकते हैं, जो खुशी खुशी वहाँ से जाएँगे। इसलिए कुछ लोग अगर ये कहते हैं कि हम तो बुद्ध पूर्णिमा है, अरे भाई बुद्ध पूर्णिमा तो जब है जब संघ पूर्णिमा है, और संघ पूर्णिमा जब है जब संघ हो। संघ पूर्णिमा नहीं मनाओगे तो बुद्ध की पूर्णिमा कैसे मनाओगे? बुद्ध कैसे पूर्ण होंगे? बुद्ध कैसे पूरे होंगे? जिनका धम्म नहीं होगा, जिनका संघ नहीं होगा, ऐसे बुद्ध तो अकेले चलते रहेंगे। उनको तो पच्चेक बुद्ध बोलते हैं। ऐसे बुद्ध तो बहुत आए और बहुत गए। सम्यक संबुद्ध गौतम की खास बात यह है कि उनके साथ संघ है।
और संघ है तो वो सम्मा संबुद्ध हैं, और अगर संघ नहीं है तो वो खाली फिर पच्चेक बुद्ध हैं। इसलिए सम्मा संबुद्ध के साथ में आपने जाना है तो संघ के साथ जाना है, संघं शरणं गच्छामि करनी है। और संघ कहाँ है? संघ तो कहीं दूर दूर तक दिखाई देता नहीं। पहली बार 400-500 साल बाद संघ अपने पुराने नियमों पर आधारित चल रहा है और बन रहा है। पहली बार जब लोग असेंबल हो रहे हैं तो संघ के लगभग करीब में हो रहे हैं। पूरा पूरी तरह से संघ नहीं हो रहा है। पूरी तरह से संघ जब होगा जब आप उनके नियमों पर चलोगे, पर संघ होने के करीब आ गए। संघ होने के इतने करीब आ गए कि अब संघ में परिवर्तित होने वाले हैं और कुछ हो भी चुके हैं। इसलिए आना है, इसलिए आना है कि वहां आपके सारे सारे लोग पूरे देश से और विदेश से संघ के रूप में इकट्ठे हो रहे हैं। इसलिए आना है कि बिना संघ के शक्ति नहीं है। इसलिए आना है कि अगर बुद्ध को पूर्ण करना है, अगर बुद्ध की पूर्णमासी मनानी है और बुद्ध को अगर कंप्लीट करना है तो उसके धम्म को और उसके संघ को जरूर आपने अपनाना है। अगर संघ को और धम्म को नहीं अपनाओगे तो बुद्ध कंप्लीट नहीं होते। अकेले बुद्धं शरणं गच्छामि कहने से कोई bodhi की शरण में नहीं जाता। अकेले धम्मं शरणं गच्छामि कहने से कोई संघ की शरण में नहीं जाता। पर संघ की शरण में जाने से bodhi की शरण में और धम्म की शरण में अपने आप चला जाता है, क्योंकि संघ जो चलता है वो bodhi पर ही चलता है और धम्म पर ही चलता है। इसलिए आपने वहां पहुंचना है। तो पहुंचने में सहयोग करें और पहुंचने में आए। बहुत सारे लोग आजकल सक्रिय हो गए, वो इतने ज्यादा सक्रिय हो गए हैं, दुश्मन दुश्मन भूल गए वो लोग। उनको जो वो पहले कहते थे कि ब्राह्मण दुश्मन ब्राह्मण दुश्मन, अब उनको ब्राह्मण दुश्मन नहीं दिखाई देते हैं, अब उनको समण संघ दुश्मन दिखाई देता है। उनको लगता है ये कहाँ से आ गया, ये कौन आ गया, ये क्या बवाल है, ये लोग क्यों जा रहे हैं उधर, ये क्या कारण है, अरे ये कैसे लोग हैं, ये क्या कर रहे हैं, क्या बहका रहे हैं। तो वो दुश्मन दुश्मन करना भूल गए और समण संघ को दुश्मन बना बैठे। जबकि समण संघ तो ये कहता है भाई यही पस्सी को ये सबका है, आप भी आओ, पर समय लगेगा। छह महीने समण संघ का बहुत जबरदस्त विरोध होगा, बहुत जबरदस्त विरोध होगा, उसके बाद विरोध नहीं होगा, क्योंकि विरोधियों को सब समझ में आ जाएगा कि इनका विरोध नहीं हो सकता, हमारे पास विरोध की कोई जगह ही नहीं है। किस चीज का विरोध करेंगे, किस व्यक्ति का विरोध करेंगे, किस नेता का विरोध करेंगे, किस पैसे का विरोध करेंगे, किस राजनीति का विरोध करेंगे, हमारे पास तो कुछ है ही नहीं। हमारे पास इनमें से सारे जितने भी बहाने हैं वो सारे खत्म हो चुके हैं। तो उनको भी समझ में आ जाएगा कि इनका विरोध नहीं हो सकता। ठीक ऐसे जैसे बुद्ध का शुरू में विरोध हुआ, शुरू में बहुत विरोध हुआ, अरे ये क्या आइडियोलॉजी ले आया, ये कौन सा मुंडा है, ये क्या संग संग करता रह रहता है, इसने क्या संघ बनाया है, पांच आदमियों का कोई संघ होता है, शुरू में तो पांच आदमियों का संघ बनाया, ये कोई संघ होता है, अरे ये कैसे लोग हैं जो खाना बाद में खाते हैं, पहले ये पढ़ाते हैं, अरे ये कैसे लोग हैं, इनको कोई गाली वाली बके पसंद नहीं होता, अरे ये कैसे लोग हैं जो ये मांगते नहीं है, अरे ये कैसे लोग हैं जो चंदा नहीं मांगते, ये कैसे लोग हैं जो ये लोगों को आडंबर नहीं सिखाते, अरे ये कैसे लोग हैं जो लोगों को डराते नहीं, उनका डर निकालते हैं, अरे ये कैसे लोग हैं जो सीधे लाइन में चलते हैं, इनमें डिसिप्लिन बहुत है। अरे ये कैसे लोग हैं जो पब्लिक को सीधी सच्ची बात बताते हैं। अरे ये कैसे लोग हैं जो लोगों के पास खुद चल के जाते हैं, लोगों को बुलाते नहीं है। अरे ये कैसे लोग हैं, ना इनके मठ है, ना आश्रम है। अरे ये कैसे लोग हैं जो राजा से ना दान मांगते हैं, ना दक्षिणा मांगते हैं। अरे ये कैसे लोग हैं, कोई व्यभिचार नहीं करते, ना ये झूठ बोलते। अरे ये कैसे लोग हैं, ना ये चोरी करते, चकारी करते। अरे ये कैसे लोग हैं, इनमें दिखावा नहीं है। अरे ये कैसे लोग हैं, ज़मीन पर सोते हैं। अरे ये कैसे लोग हैं जो ऊँची सैया पर नहीं सोते। अरे ये कैसे लोग हैं जो ये ना माला पहनते हैं, ना जप करते हैं, ना तप करते हैं, ना ना इनकी अंगूठी है, ना इनके इनके गले में कुछ ऐसा है। ये सारी चीज़ें जो बुद्ध के, कोई बुद्ध को हटा सकती थी या बुद्ध पे आरोप लगा सकती थी, वो तो सब खत्म कर दी बुद्ध ने। और कैसे व्यक्ति हैं कि इनका परिवारवाद भी नहीं है, यानी उन्होंने परिवारवाद भी खत्म कर दिया। और कैसे व्यक्ति हैं कि इन्होंने अपना नाम भी खत्म कर दिया, व्यक्तिवाद भी खत्म कर दिया। और कैसे व्यक्ति हैं कि इनका संघ बढ़ता जा रहा है। तो शुरू में बहुत विरोध हुआ और विरोध हुआ पर वो टस से मस नहीं हुए, वो अपनी आइडियोलॉजी पे चलते रहे। ये आइडियोलॉजी से उस समय के जो बहत्तर शायद बासठ टुकड़े बताए जाते हैं, बासठ जो फिरके थे उस समय के, बासठ तरह के जो मत थे, उनमें सब में हल्ला मच गया, हलचल मच गई। ठीक ऐसे जैसे आज सारे सारे उनतीस लाख संगठनों में हलचल मची हुई है, बहुत बुरी तरह से हलचल हलचल मची। आज मेरी एक व्यक्ति से बात हुई, वो यहाँ संगठन चलाता है, उसने दफ्तर खोल लिया, वो लोगों से चंदा लेता है, वो कोई का काम नहीं करता, वो जन जागृति करता है। मैंने कहा भाई आना, कह रहा हमारा तो कार्यक्रम लगा हुआ है चौदह का, पंद्रह का, सोलह का, हम तो आ नहीं सकते। और आपने ये क्या किया, चंदा बंद करने के लिए क्यों बोल रहे हो, चंदा तो आप भी लेते होगे। मैंने भाई हम चंदा नहीं लेते, इस बात को समझो, हम तो बताते बताते थक गए, पर हम थकेंगे नहीं भाई, ये खुद का खर्चा है, आप आओ तो तीन सौ दस रुपये लेके आना, और आप नहीं आ रहे हो तो आपसे तीन सौ दस रुपये नहीं चाहिए, इसलिए आप इसको मानो। फिर उन्होंने कहा जी आपकी क्या खास बात है, क्या नहीं है। मैंने कहा भाई आओगे तो देखोगे, और ये जितना भी काम आप करते हो उनमें से कोई काम हम नहीं करते। कैसे काम चलता है आपका? मैंने कहा भाई चल रहा है। कैसे लोग मिलते हैं? भाई मिल रहे हैं। कैसे आपकी मीटिंग होती है? भाई हो रही है, हम क्या करें, संघ तो ऐसे चलता है, ऐसे चलता है। तो उनको जितने भी लोग हैं उनको यकीन नहीं हो रहा, उनको लगता है ये क्या हो गया, क्योंकि उनके दिमाग में कूट कूट के भरा हुआ है कि गाड़ी में जब तक पेट्रोल नहीं पड़ेगा गाड़ी चलेगी नहीं। और हम भी ये कहते हैं ये बात तो ठीक है कि गाड़ी में जब तक पेट्रोल नहीं पड़ेगा गाड़ी चलेगी नहीं, पर भाई हमें गाड़ी चलानी हो तब ना पेट्रोल चाहिए, हमें गाड़ी नहीं चलानी, हमें तो खुद को चलाना है। तो हम तो दो पैरों पर चले जाते हैं, हम गाड़ी में बैठते ही नहीं, तो हमारा क्या कर लोगे? हम तो अपने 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 रास्ते अपने अपने हिसाब से चले जाते हैं, हमारे पास गाड़ी की ज़रूरत ही नहीं है, हम गाड़ी रखते नहीं है, हम क्यों खामे का उसका मेंटेनेंस देंगे, हम क्यों उसके चार पहिए टायर घिसेंगे, हम क्यों इतना बड़ा हाथी पालेंगे, हमें तो पहुँचना है, हम तो पैदल पहुँच जाते हैं, किसी की सवारी मिल जाती है उसका खर्चा दे देते हैं। ये समण संघ का नियम है।
ये जो छोटे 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 नियम जो उस समय बने और उससे पहले बने, वो छोटे छोटे नियम आज भी कमाल के हैं। और ये कमाल तब पता चलता है जब बाहर के लोग और ऐसे लोग जिन्होंने 40 40 45 45 साल से ये कहते हैं कि भारत में अगर संगठन है और कोई आदमी अगर जानता है और कुछ चीजें तो वो हमारी और हम जानते हैं, उनका पेटेंट है, उनका राइट है, वो अपना राइट और पेटेंट बना बैठे हैं संगठनों पे, उनको बड़ी दिक्कत हो रही है, बहुत परेशानी हो रही है, उनके अंदर के पानी हिले पड़े हैं। पर हमें उससे कुछ नहीं है, क्योंकि हमें बेसिकली उनका पानी नहीं हिलाना है। हमें किसी भी संगठन को ये कह के कि भाई तुम्हारा अंदर ये हो रहा है या वो हो रहा है, हमें ऐसा कुछ नहीं करना है। हमारा काम वो नहीं है, हमारा काम इकट्ठा होना है, हमारा काम जुड़ना और जोड़ना है। क्योंकि वो क्या कर रहे हैं वो जाने, वो अब तक क्या करते आए हैं वो जाने, ना हम उनकी आलोचना करते हैं ना हम उनकी बुराई करते हैं, पर हम उनसे ये जरूर कहते हैं कि जिस काम में आप रहे वो काम सफल नहीं हुआ। आपने सबको जोड़ने की बात की थी, वो जुड़े नहीं। आपने अधिकार बचाने की बात की थी, वो बचे नहीं। आपने जो कहा हमने वो किया, पर जो चीज वापस आनी चाहिए थी वो आई नहीं। इसका जवाब वो नहीं दे पाते, इसलिए उनको बुरा लगता है। उनको लगता है ये पूछ क्यों रहे हैं, उनको पूछना बुरा लगता है। भाई पूछेंगे तो जरूर, क्योंकि हम मरने वाले हैं। अगर अभी भी नहीं पूछेंगे तो कब पूछेंगे, और अगर पूछेंगे नहीं तो बचेंगे कैसे, और अगर बचेंगे नहीं तो फिर तुम्हारा क्या फायदा है, बचोगे तो तुम भी नहीं। ये बात उनको हर तरह से समझाई जा रही है, बताई जा रही है, उनको बहुत बुरी लगती है, पर लगेगी बुरी, क्योंकि पहली बार जो बारह साल, जो पचास साल, जो साठ साल, जो सत्तर साल से लगातार कूड़ा डाल रहे हैं, डाल रहे हैं, डाल रहे हैं, तो उस पर घास उगाई है, तो ऐसा लगता है कि जैसे यहाँ मिट्टी का मैदान है और उसके ऊपर घास उगाई है, पर अंदर तो कूड़ा है, सड़ा हुआ है। तो उसको जब पलटोगे आप, खुरोदोगे आप, जब आप उसको बताओगे कि भाई ये सारा कूड़ा हो गया, इसमें कुछ नहीं है, तो बुरा बदबू तो आएगी, तो बुरा तो लगेगा। पर बुरा लगना अच्छा है। बुरा लगना इसलिए अच्छा है कि बुरा लगेगा तो कुछ ना कुछ बदलेगा, और जो बदलेगा वो अच्छा ही बदलेगा, क्योंकि अब हम अच्छे के लिए तैयार बैठे, इसलिए उससे किसी भी हालत में डरना नहीं है। और अधिक से अधिक लोगों को आना है। सत्रह सौ तक वो हॉल झेल लेगा। आपने पंद्रह सौ तक की लिमिट रखनी है, सोलह तक की रखनी है, बहुत ज्यादा सत्रह सौ, क्योंकि उसमें कुर्सियां भी पड़ेंगी, जिनके घुटने खराब है, जिनकी कमर खराब है, उनकी साइड में कुर्सियां लगेंगी। पर सत्रह सौ, पंद्रह सौ और सत्रह सौ के बाद में वो नहीं झेल पाएगा, क्योंकि वो दो हजार का हॉल होता है, बस उसमें दो हजार लोग आते हैं जब नीचे गद्दे पड़ते हैं। इसलिए अभी हमारे पास गुंजाइश है कि हम दो, तीन सौ, चार सौ आदमी तक को बढ़ा सकते हैं। पौने आठ सौ हो चुके हैं, और जैसा सब लोग बता रहे हैं कि जी तीन सौ लोग और आएंगे, जो उन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया वो वहीं पर कराएंगे। तो पौने आठ सौ, तीन सौ, लगभग ग्यारह सौ लोग होते हैं। तो यानी कि दो सौ, तीन सौ लोग और अगर हो जाएं इन तीन चार दिन में, तो वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसके लिए थोड़ा जोर लगा लें, इसके लिए जोर इसलिए लगा लें क्योंकि दिल्ली का कार्यक्रम फिर पता नहीं कब हाउस पास करेगा, कब होगा, पता नहीं ये कार्यक्रम कहाँ चला जाए, क्योंकि जो इधर चंडीगढ़ वाले हैं और जो उधर हरियाणा वाले हैं वो ये कह रहे थे जी कि हम कार्यक्रम लगाएंगे, तो हो सकता है हाउस में अगली बार कार्यक्रम उनके पास चला जाए, तो दिल्ली के पास कार्यक्रम ना रहे। इसलिए दिल्ली वाले जितने लोग हैं और जो आसपास के लोग हैं वो जितने ज़्यादा इसमें शिरकत करेंगे, और बुद्ध पूर्णिमा का खास दिन है, बुद्ध पूर्णिमा की पूर्व संध्या है, ऐसा मौका बार बार मिलता है कि जब सामूहिक रूप से हम सब त्रिशरण और पंचशील करेंगे। त्रिशरण और पंचशील अगर 700, 800 आदमी, 1000 आदमी, 1200 आदमी एक साथ करते हैं तो उसका ग्रेस किसी भी बुद्ध पूर्णिमा से ज्यादा रहता है। जब एक साथ चांटिंग होती है, जब एक साथ सारे लोग बुद्धं शरणं गच्छामि और धम्मं शरणं गच्छामि और संघं शरणं गच्छामि बोलते हैं, तो उसकी जो वाइब्रेशन आती है वो वाइब्रेशन संघ को बहुत ज्यादा मजबूत करती है। इसलिए इस ये जो बुद्ध पूर्णिमा होगी, इतने बड़े, इतने सारे लोग किसी दिल्ली में आज तक मैंने देखे नहीं कभी जो एक साथ लोग बोलते हों। इसलिए जो लोग दिल्ली में हैं, दिल्ली के आसपास में हैं, वो बुद्ध पूर्णिमा की संध्या यानी 15 तारीख को जरूर आए और एक बार हम सबके साथ मिलके बोलें संघं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, संघ की शरण में जाना है। और उस दिन सचमुच में सारे के सारे संघ की शरण में होंगे। ये ऐतिहासिक पल होगा जब 1300-1400 आदमी एक साथ संघ की शरण में जाएंगे और संघं शरणं गच्छामि बोलेंगे। अगर ऐसा नजारा रिकॉर्ड होगा और ऐसा नजारा का वीडियो बनेगा और ऐसा नजारा आंखों में कैद होगा तो संघ उस दिन अपने अस-, असली रूप में आ जाएगा जो 400-500 साल पहले था। फिर कोई माई का लाल नहीं जो संघं शरणं गच्छामि होने से हमारे बच्चों को बचा सके और जो हमको फिर डाउन कर सके, क्योंकि संघ का एक बार अगर धम्म का पहिया संघ ने घुमा दिया तो वो रुकता नहीं है। इसलिए हमें जिद है अपना धम्म का पहिया घुमाने की, हमें जिद है संघ में जाने की, हमें जिद है संघं शरणं गच्छामि करने की, और हमें जिद है उस तारीख में जरूर आकर संघं शरणं गच्छामि करके 1500 लोगों को एक साथ बैठ के चांटिंग करने की, जब हम साथ साथ बोलेंगे संघं शरणं गच्छामि। इसलिए जुड़ें और जीतें और जरूर आएं। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu, sadhu.